दोस्तों, आप देख रहे हैं हिंदी एडवाइज़र और आज का हमारा टॉपिक है avocado के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि avocado क्या है, इसके फ़ायदे, इसका कैसे उपयोग करें और इसके नुकसान के बारे में। Avocado की गिनती विश्व के चुनिंदा लोकप्रिय फलों में होती है। इसका स्वाद थोड़ा मक्खन जैसा होता है, इसलिए इसे बटर फ्रूट भी कहा जाता है। इसका सेवन स्मूथी, ब्रेड टोस्ट या फिर आइसक्रीम के साथ किया जा सकता है। Avocado को सुपर फ़ूड की संज्ञा दी गई है। इसमें शुगर की मात्रा कम होती है, जबकि यह फाइबर और मोनो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड जैसे पोषक तत्वों से भरपूर होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि avocado क्या है। Avocado को वैज्ञानिक रूप से पर्सिया अमेरिकाना कहा जाता है। माना जाता है कि इस खास फल की उत्पत्ति लगभग 7000 साल पहले दक्षिणी मैक्सिको और कोलंबिया में हुई थी। इसके आकार के आधार पर इसे एलिगेटर पियर्स भी नाम दिया गया था। विश्व भर में इसकी कई किस्म प्रचलित है, जिसमें से हास avocado सबसे लोकप्रिय है। पोषक तत्वों के मामलों में हास avocado सबसे खास है, इसलिए इसकी खेती विश्व के कई देशों में की जाती है। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि avocado से हमें क्या-क्या लाभ हो सकते हैं। सबसे पहला है हृदय स्वास्थ्य। दोस्तों, avocado का सेवन हृदय स्वास्थ्य के लिए अच्छा माना जाता है। एक रिपोर्ट के अनुसार avocado एचडीएल कोलेस्ट्रॉल यानी कि अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने का काम करता है, जो हृदय के लिए फ़ायदेमंद साबित होता है। एक अन्य रिपोर्ट के अनुसार avocado एलडीएल यानी कि खराब कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम कर सकता है और हृदय रोग के खतरे से बचा सकता है। इसमें मौजूद मोनो अनसेचुरेटेड एसिड इसे खास बनाने का काम करता है। हृदय को स्वस्थ रखने के लिए भी आप avocado को अपनी जीवन शैली का हिस्सा बना सकते हैं। नंबर दो है पाचन स्वास्थ्य। पाचन के लिए भी avocado बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इसमें फाइबर और पोटेशियम की मात्रा अधिक होती है, जो स्वस्थ पाचन के लिए बहुत ज़रूरी है। डायरिया की स्थिति में avocado का सेवन किया जा सकता है। इसमें मौजूद पोटेशियम खोए हुए इलेक्ट्रोलाइट्स की पूर्ति करने का काम करता है। पेट की समस्या से बचे रहने के लिए भी आप अपने आहार में इस खास फल को शामिल कर सकते हैं। दोस्तों, नंबर तीन है वज़न कम करने के लिए। अध्ययनों से पता चलता है कि जो लोग avocado का सेवन करते हैं उनका वज़न और बीएमआई यानी कि बॉडी मास इंडेक्स नियंत्रित रहता है। यह मेटाबॉलिक सिंड्रोम के जोखिम को कम कर सकता है। वज़न को नियंत्रित करने के पीछे avocado में मौजूद मोनो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड और फाइबर तत्व जिम्मेदार होते हैं। नंबर चार है आँखों के लिए। आँखों के लिए avocado फायदेमंद हो सकता है। Avocado ल्यूटिन और जेक्सिथिन जैसे कैरोटीनॉइड से समृद्ध होता है, जो आँखों के स्वास्थ्य को बरकरार रखने का काम करता है। रिपोर्ट के अनुसार ल्यूटिन उम्र के साथ नज़र संबंधी समस्या को कम करने का काम कर सकता है। इसके अलावा यह फल विटामिन ई से भी भरपूर होता है, जो आँखों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, नंबर पाँच है कैंसर के लिए।
कैंसर जैसी घातक बीमारी से बचने के लिए भी avocado का सेवन किया जा सकता है। avocado में एवोकोटिन बी नामक तत्व पाया जाता है, जो ल्यूकेमिया स्टेम कोशिकाओं से लड़ने का काम करता है। ल्यूकेमिया स्टेम कोशिकाएँ कैंसर का कारण बन सकती है। एक अन्य अध्ययन के अनुसार avocado प्रोस्टेट कैंसर कोशिकाओं के विकास को रोक सकता है। इसके लिए इस फल में मौजूद मोनो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड का होना है। मोनो अनसेचुरेटेड अन्य फाइटोकेमिकल्स के साथ मिलकर कैंसर के जोखिम को कम करने में मदद करता है। नंबर छः है ओरल स्वास्थ्य, यानी कि मुँह के स्वास्थ्य के लिए भी आप avocado का सेवन कर सकते हैं। Avocado fatty acid, vitamin D और फाइबर से समृद्ध होता है, जो मसूड़े की सूजन और पेरियोडोंटाइटिस यानी कि मसूड़े से जुड़ा संक्रमण जैसी बीमारियों से निजात दिलाने का काम कर सकता है। दांतों को स्वस्थ रखने के लिए भी आप avocado को अपनी जीवन शैली में शामिल कर सकते हैं। नंबर सात है हड्डियों की मजबूती के लिए। हड्डियों के लिए भी avocado के फ़ायदे बहुत हैं। कच्चे avocado में बोरोन नामक मिनरल पाया जाता है, जो कैल्शियम के अवशोषण यानी कि एब्जॉर्प्शन को बढ़ाकर हड्डियों को लाभ पहुँचा सकता है। यह खास फल विटामिन के से भी समृद्ध होता है, जो हड्डी के स्वास्थ्य में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। नंबर आठ है लीवर। लीवर स्वास्थ्य के लिए भी आप avocado का सेवन कर सकते हैं। avocado फाइबर से समृद्ध होता है और फाइबर लीवर को स्वस्थ रखने का काम कर सकता है। लीवर के जोखिम से बचने के लिए भी आप अपनी रोज़ की डाइट में avocado को शामिल कर सकते हैं। दोस्तों, नंबर नौ है दिमागी विकास। avocado में मौजूद मोनो अनसेचुरेटेड फैट दिमागी विकास को बढ़ावा दे सकता है। साथ ही इस फल में मौजूद विटामिन ई दिमाग की कार्य क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। अध्ययन के अनुसार विटामिन ई अल्जाइमर रोग के खिलाफ एंटीऑक्सीडेंट सुरक्षा प्रदान कर सकता है। चूँकि avocado विटामिन ई का अच्छा स्रोत है, इसलिए यह इस मामले में भी प्रभावी भूमिका निभा सकता है। दोस्तों, नंबर दस से झुर्रियों के लिए। avocado में मौजूद एसेंशियल फैटी एसिड त्वचा पर बढ़ती उम्र के संकेतों को कम कर सकता है। एक अध्ययन के अनुसार avocado तेल का सेवन त्वचा में कोलेजन को बढ़ावा दे सकता है। avocado तेल का उपयोग झुर्रियों के उपचार के साथ साथ घाव भरने के लिए भी किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ लाभ जो आपको avocado के सेवन से हो सकते हैं। लेकिन आपको मन में एक सवाल होगा कि इसका उपयोग कैसे किया जाए। तो दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि इसका आपको कैसे उपयोग करना है।
दोस्तों
तो avocado एक खास फल है जिसका सेवन कई तरह से किया जा सकता है। आप इसका seven smoothie, bread toast, soup या फिर अन्य डेजर्ट में डालकर कर सकते हैं। आप सुबह नाश्ते में ब्रेड ऑमलेट के साथ avocado मिलाकर खा सकते हैं। फ्रूट सलाद में भी avocado खाया जा सकता है। आप ग्रिल सैंडविच में avocado को डालकर खा सकते हैं। avocado को फ्रेंच फ्राइज भी बना सकते हैं।
सलाद या सैंडविच में अचार वाले avocado का उपयोग करें। आप avocado आइसक्रीम भी बना सकते हैं। दोस्तों, avocado एक गुणकारी फल है जो कई तरह से आपको फ़ायदा पहुंचा सकता है, लेकिन कई मायनों में नुकसानदायक भी हो सकता है। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि avocado से आपको क्या और कैसे नुकसान हो सकता है। दोस्तों, avocado में फैट की मात्रा अधिक होती है, इसलिए इसका सेवन वज़न बढ़ाने के लिए किया जा सकता है। अगर आप मोटापे से ग्रसित हैं तो इसके अधिक सेवन से बचें। जिनकी त्वचा बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील यानी कि सेंसिटिव है, उन्हें इसे खाने से एलर्जी की शिकायत हो सकती है। Avocado एक स्वादिष्ट और बेहद गुणकारी फल है, जिसे आप दैनिक आहार में ज़रूर शामिल कर सकते हैं। यह आपको कोई भी सुपरमार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाएगा। रोज़ाना इसके सेवन से कोई बुरा असर आपको दिखे तो अपने डॉक्टर का संपर्क करके उनकी सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि जब भी हमारी नई वीडियो आए तो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।